आज आप सबको अपनी बिगबुक दी गई है ना और आप लोगों की टीम बनी हुई है कि तलाकर पांच टीम बनी है जिसमें दो टीम में 6 छे लोग हैं और बाकि टीम में पांच-5 लोग है है ना तो सभी टीम को अपनी एक बिग बुक दी गई है दी गई है आपको कौन से बिग बुक मिली है ठीक है आपको कौन से बिग दोस्तों को कहानी को पढ़कर सुनाना है और समझाना भी है ठीक है ना उसके बाद एक एक करके टीम आकर अपनी कहानी सुनाएगी और जो कहानी सुनाई गई है उसमें से हम कोई भी प्रश्न पूछ सकते हैं तो बागी के टीम के लोगों को भी तैयार रहना ताकि किसी से भी प्रश् LISA जाएए तो प्रश्न आप जवाब प्रश्न का दे सके ठीक है नँ सब हो जाएका सबसे कहानी को ध्यान से पढ़ना है समझना वी प्रश्न पूछा जाए तो आप लोग समझा सकें ठीक है ना तो चलिए स्टार्ट करते हैं शुरू किजिए खोलिए कहानी और पढ़कर सुनाईए बच्च आपस में गुसरे को बच्च आपस हमें तो सभी को बिग बुक से कहानी पढ़ने के लिए दिया गया था है ना और उसमें सबसे पहली टीम थी रुबीना की रुबीना आपको कौन सी कहानी दी गई थी पढ़ने के लिए रुबीना को कहानी दी गई थी हाती और बक्री ये कहानी थी इनकी ठीक है तो अब इस कहानी को सुनाना है रुबीना आप इस कहानी को सुनाएए कौन दोनों दोस्त बन गया है तो सुहानी बताएंगी कि इस कहानी में कितने लोग बता और आप एकने लोग थे सुहानीं से पूछा गया था रिखी कितने लोग थे कहानी में चार लोग थे से इस कहानी में दोस्त कौन कौन बना शिखा दोस्त बन गए सबसे पहले हाथी की पीट पर कौन चड़ा था कौन कौन चड़ाता हाती की पीट पर कॉन चणा था और गिलहरी क्या हाथी जगा हुआ था दिव्या हाथी क्या था सो रहा था क्या कर रहे थे खरगोष और गिलहरी हाथी की पीट पर तुम बताओ क्या कर रहे थे खेल रहे थे खर्गोश और गिलेहरी क्यों भाग गए रुबीना कि डर कर भाग गए ना हां तो इस कहाणी से क्या सीखे कोई सो रहा है नीद में है थका हुआ है तो उसकी पीट पर चड़ कर उसको परिशान नहीं करना चाहिए ठीक है तो क्या बकरी भी पीट पर चड़ी थी चड़ने लग गए थी है ना हाँ आधियन कुछ कहना चाह रहे है बताईए बकरी परिशान नहीं करना चाहिए ठीक है वेरी गुड क्लैप कर दीगे इस टीम के लिए ये उदय और उनकी टीम है हाथ नीचे कर लो तो आप लोग को कौन सी कहानी मिली थी बिता इनको मिली थी कहानी मुर्गी के तीन चूजे तो कहानी सुनाईए पर क्या हुआ पर क्या हुआ जब चाहते थे तो वो गिर जाते थे फिर थोड़ा तेज बोलिए फिर क्या हुआ कोई और भी बता दे उसके बाद क्या हुआ कोई बताएगा दिवाल पर चड़ने के बाद दिवाल फान गए तो क्या हुआ पर क्या हुआ तब क्या हुआ अब इसके आगे तमन्ना बताईए क्या हुआ उसके बाद जब सड़क पार कर रहे थे तो क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ यच जब बताईएब क्या हुआ पर क्या हुआ प्र प्र क्या हुआ आगे चले गए ना वहाँ से चले गए उन्होंने मोटर सैकिल वाले को बोला फिर वो आगे चले गए तो अब बटाना है इससे प्रश्ण है पिटे सीधे बैठ जाओ उनुझ पहला प्रश्णी यह है अभिशेख बताएंगे कि कहानी में कौन कौन था मुर्गी और टीन चूजे और कोई नहीं था इस कहानी में एक मोटर सैकिल वाला भी था है ना विशाल बताएंगे मुर्गी के कितने बच्चे थे बिटा कितने चूजे थे तीन मुर्गी के बच्चे को क्या कहते हैं जैक्सन क्या कहते हैं क्या कहते हैं democratic यह हैं चूजा हो गया नहीं पिर अब चंदन बताएंगे कि मुर्गी क्या करने की कोशिश कर रही थी दिवाल पर चड़ने की जब दिवाल पर चड़ रही थी तो क्या हुआ धम से गिर जाते थे बच्चे है ना मुर्गी ने क्या कहा जैक्सन तुम बताओ मुर्गी कैसे बोलती है वेरी गुड विशाल बताएंगे चूजे कैसे बोल रहे थे चूजे कैसे बोल रहे थे कैसे बोल रहे थे ची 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 चूजे कैसे बोल रहे थे मुर्गी ने मोटर साइकल वाले से क्या कहा बताओ सब लोग बताओ मिलकर क्या कहा देखकर जलो भाई ठीक इस कहानी से क्या सीखे को सीख बताओ को समझ में आया है इस कहानी से कोई सी हाँ वेरी गुड मा की बात मानना चाहिए शाब बाज वेरी गुड क्लैप कर दो बहुत बढ़ी हैं यह तीम है अधिती की अधिती कौन है हाथ उठाई के वेरी गुड तो अधिती की टीम में पांच लोग थे और इनको कौन सी कहानी मिली थी क्या मिली थी अधिती की कहानी है शेर की गुफा तो अधिती अपनी कहानी सुनाएंगी सुनाईए बिटा इस कहानी में कौन है हाँ फिर क्या हुआ उनके साथ और कोई सुनाएगा सब लोग मिलकर सुनाओ जो यादा है पढ़ना नहीं है कहानी को सुनाना है कहानी की तरह सुनाना है जरूरी नहीं जो लिखा है वही बताए बस जो समझी वो बताओ हां शेर कहा है य ह्म सिर कहा है थां पिर क्या हुआ है कि प्रेट क्या हुआ है शेड को देखकर क्या हुआ होगा सेवा सियार के परिवार को तो ऐसे बताओ कि वो सब डर गए क्या किसी आरें एक दिमाग लगाकर अपना एको पाई सुची फिर टेज बोलो फिर क्या हुआ भाग गया तुरंट हाँ फिर इसको कौन मिला शेड को बंदर को कौन मिला बंदर मिला बंदर ने क्या था फिर फिर जब जाने लगा तो क्या हुआ तो ये सुनकर क्या हुआ सेड डर के घबरा गया और हाँ शाबबाश वेरी गूट तो अब बताओ कि अकांचा बताएंगी कि इस कहानी का क्या नाम था अकांचा हाँ इस कहानी का क्या नाम था हाँ इस कहानी का क्या नाम था इस कहानी में कौन कौन थे पलक बस सियार था और कौन था और कोई नहीं था शेर था और और भी कोई था कौन था बंधर भी था है ना तो सियार और सियारे इन उसके परिवार कहां रह रहे थे कहां रह रहे थे शेर की गुफा में रह रहे थे है ना तो जब रहने लगे तो फिर वहां कौन आया कौन आया तो सियार और सियारें क्या डर गए कि नहीं डरे डर गए तो उन्होंने क्या किया उन्होंने डरावनी आवाज निकालना शुरू किया ठीक है तो फिर शेर को बंदर क्या किया क्या बताया शेर को कुफा के अंदर सियार और सियारिन है तो सियारिन ने अपने और अपने परिवार की जान कैसे बचाए और फिर भी तो आ रहा था बंदर लेकर आ रहा था फिर क्या किया फिर क्या के ही शेरिन क्या बोली हां तियारिन ने कहा देखो हमारा सिकार आ रहा है बंदर उसको लेकर आ रहा है है ना यही बोली ना सियारिन तो इस कहानी से क्या सीखे हां जब मुसीबत सामने आ जाए तो अपनी बुद्धी का प्रियोग करना चाहिए जैसा कि किस ने किया अपनी बुद्धी का प्रियोग किस ने किया सियारिन ने किया ना उसने उल्टबंदर का नाम लेकर जो है शेर को ही डरा बंदर हमारा शिकार लेकर आ रहा है तो शेर को लगा कि यह बंदर मुझे बेवकूफ बना रहा है अंदर जरूर कोई बड़ा जानवर है जो मुझे खा जाstream ना इसलिए वह को वहां से दुम दबाकर शाबाज क्लैप कर दो सारे बच्छे टीम है निर्मल की निर्मल सीरे खड़े हो जो प्रीती इस टीम में कौन लीडर है हाथ उठाओ निर्मल क्या नाव है आपका निर्मल निर्मल आपको कौन सी कहानी मिली थी पेटा मा और बच्चे निर्मल को कहानी मिली थी मा और बच्चों की ठीक है तो कहानी अच्छे से पढ़ लिया है आप लो बताईए क्या थी कहानी मा और बच्चेश निर्मल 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 के लिया है आप कि अनि गाले ये शुरीली की बच्चे की अनि पलिका कि ए। मोनी की बच्चे साथ में मोनी की बच्चे साथ में खेलने लगे मोनी की खोड़ कर उसके में जोस्ति कर दी और में देखने लगी चाब बच्चे खेलने शाबज, very good अब ये बताओ सुरीली क्या है, इस कहानी में सुरीली क्या है, बताओ सुरीली क्या है क्या है सुरीली एक कुदिया है, कुदिया के कितने बच्चे हैं दो बच्चे है, कौन कौन से एक भूरा और एक काला सब मिलकर कहां गये थे कहां गये थे विशेष सेर करने गये थे गूमने गये थे है ना उनोंने क्या पार की विजे नदी पार की है ना वो सुरीली जो है सुरीली ने किसको देखा बिल्ली का नाम क्या था प्रतिग्या हां क्या नाम था बिल्ली का नाम मोनी था मोनी के कितने बच्चे थे मौनी के भी दो बच्चे थे तो सुरीली के बच्चे ने मौनी के बच्चे को देखा तो क्या किया मौनी के बच्चे थे अपस में मिलकर खेलने लगे सभी माएं दोनों माएं क्या हो गई खुश हो गई कि मेरे बच्चे तो खेल रहे हैं ठेक है हाँ तो इस कहाणी से क्या सीखे कि क्या सीखे बताओ शाब बाज वेरी गुड क्लैप कर दो बहुत बढ़ियां अगली टीम अंश्राज की टीम है कौन है इस टीम का लीडर अंश्राज वेरी गुड तो अंश्राज को कौन सी कहाणी मिली थी हां अंश्राज को कहाणी मिली थी चिडिया ठीक है तो अंश्राज कहाणी सुनाइए अपनी कर दो बहुत कहाणी है सीकुप वेरी थी चे अंश्राज क्हें पर टीम है पर अंश्राज को को पहाणी सी टीम है मिली थी है तेज बोले बट्टा थोड़ा तेज बोले कुछ सुनाई नहीं देरा आरेन आप सुनाओ तेज बोलो तेज बोला तेज बाहर निकाला तेज बोला अब खान के लिया ने कहा तब क्या हुआ तो अब बताओ कि तनू बताएगी कि इस कहानी में कौन कौन है तनू चडिया और इस कहानी में चडिया और बिली है अनूज बताएगे कि चडिया के साथ क्या हुआ था क्या हुआ था चडिया के साथ कहानी पढ़े हो ना समझाया नहीं अरेन कहानी ने अनूज बताएगे चडिया कहां गई थी तो क्या हुआ था चडिया के साथ हाँ तो यही तो पूछ रहे थे ना कि चडिया के साथ क्या हुआ था तो जब तिल चडिया तालाब में गिर गई तो क्या हुआ अकांचा जब तालाब में गिरी तो क्या हुआ डूब गई हाँ क्या हुआ बताओ और उसने बिली से क्या कहा हाँ उसने बिल्ली से मदद मागी तो बिल्ली ने चड़िया को बचाने के लिए क्या शर्त रखी आरियन हाँ बिल्ली ने शर्त रखी कि अगर मैं तुम्हें बचाऊंगी तो मैं तुम्हें खाऊंगी है ना तो चड़िया को क्या उपाई सुझा उसने क्या कहा बिल्ली से आरियन अभी अंश्राज बताई उसने कहा तुम मुझे बचाओ लेकिन जब मैं सूख जाओंगी तब मुझे खाना ठीक है तो बिल्ली बचा लेती है और जब बिल्ली खाने के लिए कहती है तो फिर क्या होता है चड़िया कहती है कि मैं सूख जाओ और बिल्ली क्या करने लगी तब उसके सुखने का इंतजार करने लगी है ना और इंतजार करते क्या हुआ कौन सोया चड़िया की बिल्ली तो पूरा बाक्य बोलो कि इंतजार करते करते बिल्ली सो गई और जब बिल्ली सो गई तो क्या हुआ चड़िया मौका पाकर भाग गई तो इस कहानी से क्या सीखे इस कहानी से क्या सीखे क्लैप कर दो आरियन के लिए अगर हम अपने पुद्धी का इस्तेमाल करें